लेटेस्ट अपडेट्स और ताजातरीन खबरों के लिए टीवीवर इंडिया लाइफ को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए साथियों भाजपा की एंडिये की डेबल इंजिन की सरकार मुल्क सुभीदाओं से लेकर विकास की आकांख्षाओं तक असम को आगे बढ़ाने में जुटी है आज असम के हर हिस्से में रहने वाले गरीब परिवारों तक को एल पी जी गैस कनेक्शन मिल चुके है उनको दुए से मुक्ति मिली है असम में एल पी जी कवरेट जो पांच साल पहले पचास प्रतिशत से भी कम थी वो आज करीब करीब सत प्रतिशत होने को है इसी तरह बिजली और टॉयलेट की सुविदावी असम के गरीब से गरीब तक पहुचाने के लिए भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार ने एंडिये की सरकार ने बिन रात महनत की है आज आईशमान भारत योजना के तहट असम के लाखों परिवारों को पांच लाख रुपिये के मुप्त इलाज की सुविदा से जोड़ा जा चुका है इसी योजना के तहट असम के गाउं गाउं में आदूनिक हिल्स और वेलनेस सेंटर बनाने के लिए हम लगातार काम कर रहे हैं कोशिज ये भी है कि असम की हर तील लोगसभा सिटों के बीच एक मेडिकल कॉलेज बनाया जाए पांच सालों में आठ मेडिकल कॉलेज यहां बन चुके हैं इनमें लखिमपूर और बिश्वनात चरियाली के मेडिकल कॉलेज भी शामील है इससे आपको बहतर इलाज भी मिलेगा और मेडिकल की नर्सिंग की पढ़ाई करने वाली वाओं को भी बहतर आउसर मिलेगे भाई और बहनों असमें गरीबों के लिए प्रदान मंत्री आवाज योजना के तहत साड़े पांच लाग से जादा आवाज स्विकृत किये गए हैं इन मेंसे अनेक लाबार्तियों को अपने पक्के घर मिल चुके हैं जिनको अभी अपना घर नहीं मिला है वास्वस्तर है उनको भी जरूर अपना पक्का घर मिलेगा ये मेरा सपना है जब देश आजादी के 75 साल मनाएगा तब हिंदुस्तान का कोई गरीब पक्की छट के विना नहीं होगा इसके लिए हम काम कर रहे हैं हमारा प्रयास है कि बहुत जल्द हर गरीब को अपनी पक्की छट मिले किसी को भी घर के लिए तरसना न पड़े विशेश रुप से जो टी गार्डन में रहने वाले हमारे साती है उन तक ये मूल सुविदाए जल्द से जल्द और तेजी से तेजी से पहुचाई जाए इसके लिए हर संभव कोशिश की जा रही है भाई और बहनों गाओं में सडकों की स्थिटी को बहतर बनाने में हमारी डबल इंजिन की सरकार दो गुली सक्ती से काम कर रही है पात साल पहले तक असम में करीब 13,000 किलोमिटर ग्रामी सडकों का निर्माड हुआ था यानि सतर साल में याद रखिये याद रखोगे याद रखोगे सतर साल में 13,000 किलोमिटर बीते पात साल में हमने इससे भी ज़्यादा यानि करीब 15,000 किलोमिटर नई ग्रामिड सडके असम में बढ़ाई इसमें लखिमपुर जिले में ही लगबाद 700 किलोमिटर नई सडके बनी है इसी तरह असम में सेंक्रो किलोमिटर के नए हाइवे बने है पूराने हाइवे का चौड़ी करण किया गया है इस वर्ष के केंद्रिय बजेट में असम के नेशनल हाइवे इंफासेक्टर के लिए बहुत बड़ी भुद्वी की गई है